दोस्तों, वैसे तो आपने भारत में काफ़ी चमत्कारों के बारे में सुना होगा, काफ़ी चमत्कारी मंदिरों के बारे में सुना होगा। ऐसी एक प्रसिद्ध मंदिर उत्तराखंड में स्थित है जिसे माँ dhari devi मंदिर के नाम से हम जानते हैं। उसकी पूरी जानकारी मैं आज की वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और आप अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे। दोस्तों, devbhoomi uttarakhand का यह तीसरा पार्ट है। उत्तराखंड के देवी देवता पार्ट 3 के नाम से भी आप प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो देख सकते हैं और पार्ट 2 पार्ट 1 भी आप जरूर देखें और जुड़े उत्तराखंड की पूजा पद्धति और उत्तराखंड में किस तरह से देवी देवताओं की पूजा होती है उसके बारे में मैंने पूरी जानकारी आप लोगों को देने की कोशिश की है। प्लेलिस्टों के माध्यम से आप वहाँ से पूरी वीडियो देख सकते हैं। उन सभी के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन पे दे दूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के प्रसिद्ध मंदिर, चमत्कारी मंदिर मां dhari devi के बारे में। जानते हैं आज की वीडियो में कुछ प्रसिद्ध बातें मां dhari devi के बारे में। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल devbhoomi uttarakhand में। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि उत्तराखंड की सभ्यता और संस्कृति से जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको मिले और सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंचे। दोस्तों, उत्तराखंड के श्रीनगर से 14 किलोमीटर दूरी पर स्थित प्राचीन शक्तिपीठ मां dhari devi मंदिर जो है वह स्थित है। यह प्राचीन मंदिर बाद के झीलों में समा गया था, तो उसके बाद यहाँ पे नए मंदिर का निर्माण करा दिया गया है। यह काफ़ी चमत्कारी मंदिरों में से एक माना जाता है। इसमें माँ अपने 3 रूपों को बदलती है एक दिन में, ऐसी मान्यता है। और ऐसा लोग माँ जो आप कभी दर्शन करने जाएंगे तो आपको ये देखने को ज़रूर मिलेगा। अगर आप सुबह शाम दिन में जाते हैं तो माँ के अलग अलग स्वरूपों की पूजा करने का जो सौभाग्य है वह आपको इस मंदिर में जाके प्राप्त जरूर होगा। ऐसी devbhoomi uttarakhand उम्मीद करता है और अधिक से अधिक लोग माँ dhari devi के बारे में जानेंगे आगे वीडियो में, और साथ में यहाँ पहुँचने का और माँ से आशीर्वाद लेने के लिए भी जरूर यहाँ पहुँचेंगे। दोस्तों, पौराणिक धारणाओं के अनुसार यह माना जाता है, एक बार भूकंप जब आया तो माँ dhari devi का जो कालीमठ मंदिर था वह बह गया था, लेकिन dhari devi की प्रतिमा जो थी वह एक चट्टान पर सटी थी और यह बहकर धारो गांव पर पहुंच गई थी। तो यहाँ के लोगों को एक आवाज़ सुनाई दी जिसके कारण यह बताया गया कि यह प्रतिमा उसी जगह पर स्थापित होनी चाहिए। तो तभी से वहाँ पे जहाँ पे प्राचीन धारी माँ का मंदिर स्थित था वहीं पे यह मंदिर निर्मित किया गया, जो आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। दोस्तों, कालीमठ और कालिश्य मठों के में माँ काली की जो मूर्ति है वह क्रोधित मुद्रा में माँ की जो प्रतिमा है वह स्थापित है, परंतु dhari devi में माँ काली की जो प्रतिमा है वह शांत मुद्रा में स्थित है। लेकिन शांत मुद्रा में दिखने के वाली धारी माँ जो गुस्सा है उनका वह उससे कोई छिपा हुआ नहीं है। कहा जाता है कि जो केदारनाथ में आपदा आई थी उसमें भी माँ धारी माँ का जो क्रोध है वह व्यक्त हुआ था, ऐसा लोगों का मानना है। 16 जून 2013 की शाम को जब माँ की प्रतिमा वहाँ से हटाई गई थी, लोगों का कहना है कि उसी के कुछ घंटे बाद जो उत्तराखंड में आपदा आई थी वह आई हुई थी। मौजूदा समय में बांध से मंदिर का जो स्थान है वह पूरा डूब गया था उस समय जब यह घटना हुई थी। इसी कारण से माँ अपने क्रोध के लिए भी यहाँ पे जानी जाती है। दोस्तों आगे हम बात करते हैं माँ की जो संरक्षण है, माँ जो संरक्षण देती है वह कहा जाता है कि उत्तराखंड के चार धामों की रक्षा जो है वह माँ dhari devi करती है, ऐसा माना जाता है दोस्तों।
इस कारण भी यह मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध और प्रचलित माना जाता है और बहुत श्रद्धालु यहाँ पहुँचते हैं हर वर्ष।
धारी गांव के पांडे लोगों को यहाँ की पूजा की जिम्मेदारी है। जो पुजारी हैं वो धारी गांव के पांडे लोग यहाँ की पूजा अर्चना करते हैं माँ dhari devi मंदिर में। और यह भी माना जाता है माँ काली प्रतिदिन 3 रूप में, प्रातःकाल कन्या रूप में, दोपहर में युवती रूप में और तथा शाम को वृद्धावस्था रूप धारण किए हुए उनकी प्रतिमाएं आप लोगों को देखने को मिलेंगी। दोस्तों dhari devi mandir माँ काली देवी को समर्पित है। यहाँ माँ काली देवी की ऊपर के सिरे की पूजा होती है, बाकी जो नीचे का धड़ा है माँ काली का वह कालीमठ में स्थित मेठाना नाम की प्रसिद्ध मंदिर में आपको देखने को मिलेगा। वहाँ आप जाइए, जब dhari devi mandir आते हैं तो कालीमठ मंदिर भी जरूर जाइए, वहाँ दर्शन कीजिए माँ के निचले हिस्से के, जो निचली प्रतिमा है माँ की उसके दर्शन आप वहाँ कर सकते हैं।
दोस्तों ये थी थोड़ा बहुत जानकारी जो माँ dhari devi mandir के बारे में है, जो महत्वपूर्ण जानकारी है वह मैंने देने की कोशिश की है। आप जुड़े रहे devbhoomi uttarakhand के साथ। आगे हम आप लोगों को इन मंदिरों के इतिहास के बारे में भी जानकारी देंगे। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। इस समय हमारा लक्ष्य है गढ़वाल मंडल के सभी मंदिरों के और प्रसिद्ध मंदिरों की जानकारी आप लोगों तक पहुंचाई जाए, ताकि आप आसानी से और बेहतर ढंग से इन मंदिरों और हमारी पूजा पद्धति, हमारी संस्कृति से जुड़ सकें। जुड़े रहे devbhoomi uttarakhand के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, जो कि होगा उत्तराखंड की सभ्यता और संस्कृति से जुड़ा हुआ। जुड़े रहे देवभूमि के साथ। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड, जय हिंद।